जिनके सिमरन मात्र से सिद्ध होत सब काज, सो हम पर कृपा करें श्री दत्तात्रेय महाराज। सो हम पर कृपा करें श्री दत्तात्रेय महाराज। श्री दत्तात्रेय महाराज की जय। जैसा कि हम सब जानते हैं कि श्री दत्तात्रेय महाराज जी के अवतार दिवस के उपलक्ष्य में परम पूजनीय परम आदरणीय darshnachary श्री सागर मुनि दादाजी ने व्याख्यान माला का आयोजन किया है। इस व्याख्यान माला में सभी इस व्याख्यान माला का उद्देश्य, एकमात्र उद्देश्य धर्म का प्रचार करना है। आज मैं आप सबको दत्तात्रेय महाराज जी के 24 गुरुओं में से जो दो गुरु यानी आकाश व जल, उसके बारे में बताने जा रही हूँ। उससे भगवान जी ने क्या शिक्षा प्राप्त की उसके बारे में बताने जा रही हूँ। भगवान जी कहते हैं, जितने भी घटमट आदि पदार्थ हैं, वह चाहे चल हो या अचल, उनके कारण भिन्न भिन्न प्रतीत होने पर वास्तव में आकाश एक और अपरिचित अखंड ही है। वैसे ही चर अचर जितने भी सूक्ष्म स्थूल शरीर है, उनमें आत्मा रूप से सर्वत्र स्थित होने के कारण ब्रह्मा सभी में है। साधक को चाहिए कि सूत के मणियों में व्याप्त सूत के समान आत्मा को अखंड और असंग में रूप से देखें। वह इतना विस्तृत है कि उसकी तुलना कुछ कुछ आकाश से ही की जा सकती है। इसलिए साधक को आत्मा की आकाश रूपता की भावना करनी चाहिए। आग लगती है, पानी बरसता है, अन्न आदि पैदा होता है और नष्ट होते हैं। वायु की प्रेरणा से बादल आते हैं और चले जाते हैं। यह सब होने पर भी आकाश अछूता रहता है। आकाश की दृष्टि से यह सब कुछ है नहीं नहीं। इसी प्रकार भूत, वर्तमान और भविष्य के चक्कर में ना जाने किन किन नाम रूपों की सृष्टि और प्रलय होते हैं, परंतु आत्मा के साथ उनका कोई संसर्ग नहीं है।
दूसरा गुरु यानी कि जल। जिस प्रकार जल स्वभाव से ही स्वच्छ, चिकना, मधुर और पवित्र करने वाला होता है तथा गंगा आदि तीर्थों की दर्शन, स्पर्श, नाम उच्चारण से भी लोग पवित्र हो जाते हैं, वैसे ही साधक को स्वभाव से ही शुद्ध, मधुरभाषी और लोक पावन होना चाहिए। जल से शिक्षा ग्रहण करने वाला अपने दर्शन, स्पर्शन, नाम उच्चारण से लोगों को पवित्र कर देता है। श्री दत्तात्रेय महाराज की जय। दंडवत प्रणाम। जय श्री कृष्ण।